कहते हैं जब किसी को हराने के लिए एक तरफा साजिश की जाने लगे तो ईश्वर उसके लिए ढाल बनकर खड़ा हो जाता है उसे जिताने के लिए। Hey everyone, welcome back to my channel. बात करेंगे लेटेस्ट वोटिंग ट्रेंड के बारे में, कौन है कितने नंबर पर, कैसी चल रही है वोटिंग, आइए जानते हैं। आपको बता दें बिग बॉस ने कटारिया को हराने के लिए एक और साजिश की थी कि उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया था कि आप किस कंटेस्टेंट को बाहर करना चाहते हैं उसके लिए वोट करें। बिग बॉस को ये कहीं ना कहीं अंदाज़ा था कि जो कटारिया के फैंस हैं, इतनी लंबी फैंडम है, वो आएगी और वोट करना शुरू कर देगी बिना पढ़े हुए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ और इस रेस में अब नंबर एक पर है armaan malik हारने के लिए। नंबर पर एक पर है armaan malik घर से बेघर होने के लिए, नंबर दो पर है साई केतन राव घर से बाहर के होने के लिए, नंबर तीन पर आ रही हैं सना मकबूल और नंबर चार पर हैं lovekesh kataria। तो अगर जीतने की रेस में बात की जाए तो जीतने की रेस में नंबर एक पर हैं lovekesh kataria, नंबर दो पर हैं सना मकबूल, नंबर तीन पर साई राव केतन और नंबर चार पर हैं armaan malik। तो जिस हिसाब से वोटिंग के हिसाब से जिसको बेघर होना चाहिए वो हैं armaan malik, लेकिन बिग बॉस क्या चाल चल दें ये तो अंदाज़ा नहीं होता है। साथ ही आपको बता दें कि कृतिका भाई टॉप फाइव में पहुंच चुकी हैं। क्या चक्कर चलाया है बिग बॉस ने। कृतिका टॉप फाइव में बिना कुछ किए हुए अरमान की पूंछ पकड़े हुए आगे बढ़ गई। आपको क्या लग रहा है, ये सब फेयर हो रहा है या अनफेयर हो रहा है? अगर कटारिया किसी भी केस में बाहर आ जाते हैं तो फिर इस गेम का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। वैसे भी कह सकते हैं कि Bigg Boss is no more reality show. तो फिर आपका क्या है कहना, क्या आपके ओपिनियन है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।